हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को नव वर्ष की शुभकामनाएँ। इस वीडियो में हम यह जानेंगे कि वर्ष 2023 के लिए किसी भी दिनांक का दिन हम कैसे निकालेंगे। कैलेंडर वर्ष के किसी भी दिनांक का दिन निकालने के लिए हम प्रायः कैलेंडर, मोबाइल फ़ोन या फिर किसी अन्य साधन का प्रयोग करते हैं, जो कि काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग होता है, यानी कि इनमें समय बहुत लगता है। अतः हमें कोई ऐसी ट्रिक का पता होना चाहिए जिससे हम मेंटली किसी भी दिनांक का दिन बहुत जल्दी निकाल सकें, तो यह हमें समय बचाने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। तो हम इस वीडियो में ऐसे ही ट्रिक के बारे में समझने वाले हैं। चलिए हम इस ट्रिक को समझते हैं। सबसे पहले यहाँ आपको यह समझना है कि रविवार से लेकर शनिवार तक के किसी भी दिन का जो कोड होता है वह इनकी क्रम संख्या होती है। जैसे कि रविवार के लिए शून्य, सोमवार के लिए एक, मंगलवार के लिए दो, बुधवार के लिए तीन, गुरुवार के लिए चार, शुक्रवार के लिए पाँच और शनिवार के लिए छः। यानी कि क्रमशः जो दिन होंगे वही उनका जो क्रम है वह कोड होगा। अब आपको सभी महीनों के कोड याद रखना है। महीनों के कोड यहाँ दिए हुए हैं। जनवरी के लिए छः, फरवरी के लिए दो, मार्च के लिए दो, अप्रैल के लिए पाँच, मई के लिए शून्य, जून के लिए तीन, जुलाई के लिए पाँच, अगस्त के लिए एक, सितंबर का चार, अक्टूबर छः, नवंबर दो और दिसंबर का कोड होगा चार। इतना याद कर लेने के बाद आपको बस इस सूत्र में जो कि यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है सभी वैल्यूज़ को रख देना है। कौन-कौन सी वैल्यूज़? एक तो डेट और दूसरा मंथ कोड। मंथ कोड यहाँ से आपको याद रखना होगा। अब दोनों को जोड़ करके, यानी कि ये सूत्र के अनुसार डेट और मंथ कोड को जोड़ करके आपको इन्हें यानी कि दोनों के टोटल को सात से डिवाइड कर देना है और सात से डिवाइड करने के बाद जो भी शेषफल आएगा वही आपकी दिन संख्या होगी, यानी कि जो दिन है उसका सीरियल नंबर होगा। जैसे कि यदि आपका जो शेषफल है एक आता है तो दिन हो जाएगा सोमवार, शेषफल दो आता है तो दिन मंगलवार। इसी प्रकार से यदि शेषफल छः आता है तो दिन शनिवार हो जाएगा, शून्य आने पर जो दिन होगा वह रविवार होगा। हम यहाँ पर उदाहरण के माध्यम से इस ट्रिक को समझने का प्रयास करते हैं। मान लेते हैं हमें एक जनवरी 2023 का दिन निकालना है, तो यहाँ पर सूत्र में हम वैल्यू रखेंगे, डेट की जगह पे एक रखेंगे और मंथ कोड जनवरी का छः है तो हमने यहाँ पर छः रख दिया। छः और एक सात, सात को हम सात से ही भाग देते हैं तो शेषफल हमें प्राप्त होता है ज़ीरो। अब ज़ीरो किस दिन का कोड है? रविवार का। तो सीधी सी बात है एक जनवरी 2023 को रविवार होगा। एक और उदाहरण लेते हैं।
12 नवंबर 2023 को कौन सा दिन पड़ेगा? तो इस सूत्र में हम वैल्यू रख देते हैं डेट की जगह 12 और नवंबर का कोड है 2, तो 12 और 2, 12 और 2 होता है 14, 14 को हम 7 से डिवाइड करते हैं तो शेषफल हमें शून्य प्राप्त होता है। तो शून्य किस दिन का कोड है? रविवार का। तो 12 नवंबर 2023 को भी रविवार होगा। एक अन्य उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। 24 अक्टूबर 2023 को कौन सा दिन होगा? तो इस सूत्र में हम मान रखते हैं यानी कि वैल्यू रखते हैं 24 धन अक्टूबर का कोड कितना है? 6, तो 24 और 6 30, 30 को अब हम 7 से भाग देंगे, शेषफल बचेगा 2। तो शेषफल जो है 2 आया। इसका आशय यह है कि क्रम संख्या 2 वाला दिन यानी कि सोम मंगल, दूसरा दिन कौन सा है? मंगल। 24 अक्टूबर को मंगलवार होगा। तो फ्रेंड्स, हमने इस वीडियो में यह जाना कि 2023 के लिए किसी भी दिनांक का दिन हम कैसे निकालेंगे। आपको यह ट्रिक कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वंदे मातरम।